प्यारे दोस्तों, कैसे हैं? आज की इस वीडियो के अंदर हम vi prepaid जो कि बिहार के अंदर बहुत दिनों के बाद अवेलेबल हुई है, इसलिए मैं इसकी अनबॉक्सिंग कर रहा हूं। और जैसा कि वोडा और आइडिया मिल करके एक साथ कंबाइंड हुए और आने के बाद इन्होंने गीगा नेट का वादा किया कि हम अच्छे सर्विसेज प्रोवाइड कराएंगे। तो इससे पहले अगर मैं बात करूं तो मैं जितने भी सिम यूज़ करता था जियो का यूज़ करते। देखिए एक यहाँ पे भी है, एक यहाँ पे भी है, और इस फोन के अंदर भी जो नेटवर्क लगा हुआ है वो जियो का ही है। लेकिन आज नेटवर्क इसका भाग गया क्योंकि मैंने जियो को ही पोर्ट करवाया है इसके अंदर। क्योंकि वजह यह है कि देखिए अगर अदर एयरटेल छोड़ करके जियो अच्छा थोड़ा सा चल रहा था, एयरटेल भी अच्छा है लेकिन जियो उसके मुकाबले में अच्छा चल रहा था, लेकिन अब जियो बिल्कुल ख़राब चल रहा था, तो इसलिए मैंने कर लिया इसको vi के अंदर पोर्ट। ठीक है, तो आज इस वीडियो के अंदर मैं बताऊंगा कि पोर्ट करने के बाद जो इसका नेट स्पीड है कैसा है, और फिर उसके बाद इसके बारे में भी बताऊंगा। लेकिन आज की इस वीडियो में सिर्फ और सिर्फ इसी के बारे में बताऊंगा, लेकिन दूसरी वीडियो जो बताऊंगा नेक्स्ट वीडियो, उसमें मैं कंपेयर करूंगा कि जियो की स्पीड अच्छी है या फिर हमारा जो है vi की स्पीड अच्छी है, क्योंकि vi ने अच्छा वादा किया है। तो चलिए अब मैं इसको करता हूं अनबॉक्सिंग। तो इसको यहां से मैं निकालता हूं। अब आपको जो है ना vi की स्पीड मैं दिखाऊं कि नेट स्पीड इसकी क्या है, तो उससे पहले एक चीज़ और मैं बता दूं आपको कि जब कभी भी आप पोर्ट कराते हैं तो उसके लिए वेरीफाई कराना होता है। वेरीफाई कराने के लिए आपको जिस नंबर पे कॉल करना होता है वो नंबर होता है हमारा 59059 पे करेंगे तो इस पे आपको जो है ना आपका डॉक्यूमेंट्स का लास्ट 4 डिजिट नंबर देना होता है और आपका डेट ऑफ बर्थ का वाई यानी कि ईयर आपको बताना होता है। उसके बाद वेरीफाई होता है। वेरीफाई होने के बाद जिस भी डिस्ट्रीब्यूटर से या जिस भी शॉप से आपने सिम परचेस किया है उस सिम वाले से आपको कांटेक्ट करके या वो डायरेक्टली कर देता है, ठीक है ना, तो कांटेक्ट भी करना पड़ जाता है कि आप हमें भाई वेरीफाई हो चुका है, आप हमारा रिचार्ज कर दीजिए। उसके बाद आपका सिम चालू हो जाता है। चालू होने के बाद मैं अगर बताऊं स्पीड अगर की बताऊं तो उससे पहले मैं आपको इधर कुछ चीज़ें दिखाना चाहूँगा कि इसकी स्पीड क्या है। तो उसके लिए अभी आप मेरे लैपटॉप को देख रहे हैं, ठीक है, इस लैपटॉप में मैं अभी काम कर रहा हूँ और कई ब्राउज़र खोल करके, जैसे देखिए यहाँ पर मैं अपना वेबसाइट Batsochneki जो है उस पर काम कर रहा था, उस पर भी अच्छा स्पीड देखा। फिर यहाँ पे भी कनेक्ट करके रखा हूँ, यहाँ पे भी जो है ना वीडियोस चला रहा था, ये सारी चीज़ें मैं कर रहा था, तो वो है। और अगर हम इसकी स्पीड अगर देखने की बात करें तो यहाँ लैपटॉप में अगर दिखाऊँ कि इससे कनेक्ट किया हुआ हूँ और इसी से कनेक्ट किया हूँ, पहले आपको दिखा देता हूँ कि यहाँ पर जो मैंने कनेक्ट कर रखा है, यहाँ पर देखिए एंड्रॉयड, एंड्रॉयड सिस्टम आप देख रहे होंगे, टेथरिंग और हॉटस्पॉट एक्टिव आपको नज़र आ रहा होगा यहाँ पर। और अगर यहाँ पर मैं अगर लैपटॉप के अंदर दिखा दूँ ताकि आपको प्रूफ करा दूँ, ताकि आपको ये ना हो कि हाँ दूसरे से कनेक्ट करके आपने यूज़ किया, और जैसा भी होगा वो मैं बताऊँ। Galaxy M zero one core और कनेक्टेड है, ये फ़ोन आपको मालूम होना चाहिए कि ये गलेक्सी का ही है और एम जीरो वन कोर ही है और दूसरा कोई फ़ोन नहीं है ये, ठीक है। तो अब इसके अंदर हम स्पीड इसकी देखते हैं। तो हम अगर यूट्यूब खोलते हैं तो देखिए किस तरह से खुलता है। स्पीड आपके सामने है, क्योंकि अभी कई जो है ब्राउज़र चल रहे हैं और देख सकते हैं कि क्या बफरिंग है क्या नहीं है, ये सारी चीज़ें आपके सामने होंगी। यानी कि लगभग हमारा 10 से 15 सेकेंड फाइल को खोलने में लगा। तो जैसे अभी देखिए, अभी मेरा वीडियो जो आज का ही मैंने डाला था, आधार कार्ड में मोबाइल नंबर और, और ईमेल आईडी कैसे वेरीफाई होगा, अगर आप नहीं जानते, इसे इस वीडियो को ओपन करते हैं तो इस तरह से देखिए किस तरह के स्पीड इसकी है, वो सारी चीज़ें आपको देखने के लिए यहाँ पर मिल जाएंगी, क्योंकि इस तरह से कनेक्ट है। वहाँ पे भी आपको दिखा देते हैं। और उसी के साथ मैं वीडियो को कट भी नहीं करूंगा, डायरेक्ट आपको दिखाने की कोशिश करूंगा कि कितना देर लेता है। अभी रात के अगर हम टाइम बात करें तो इधर हमारा कोई भी सिम ले लेते हैं तो रात में थोड़ा सा स्पीड स्लो हो जाता है, क्योंकि इसके यूजर्स बढ़ जाते हैं, ठीक है। तो अभी रात का टाइम जो हो रहा है वो हमारा साढ़े सात बज रहा है और साढ़े सात बजे का ये आलम है कि आपकी स्पीड जो है वो वी आई का इसी तरह खुल रहा है, ठीक है। और ये हुआ, उसी के साथ अगर हम बात करा देते हैं कि यूट्यूब इसमें अगर हम खोलते हैं, ठीक है, मोबाइल के अंदर, जैसे हम फॉर एग्जांपल यहाँ मोबाइल में हम यूट्यूब को ओपन कर लेते हैं, यहाँ पर हमारा मोबाइल में यूट्यूब ओपन हो रहा है। <clears throat> यहाँ पर भी कितनी स्पीड दे रही है नहीं है, देखिए आप इस इजी वे में आप देख लिए कितनी स्पीड के साथ खोला है और क्या है। इसके साथ अगर मैं बात कर दूं, बात करूं तो कई जो है ना वहाँ पर भी हमारे सारे चल रहे हैं। और ये हमारा यूट्यूब के अंदर ओपन हो गया, ठीक है। लेकिन थोड़ा सा अगर खुलने की अगर हम बात करें तो देखिए मोबाइल के ऊपर भी डिपेंड करता है कि प्रोसेसर, यहाँ पर प्रोसेसर की अगर हम इसकी बात करें तो लो क्वालिटी का प्रोसेसर है, क्योंकि एम जीरो वन कोर जो है उतना अच्छा फ़ोन नहीं है, तो उतना अच्छा मतलब कहने के प्राइस के हिसाब से ठीक है, लेकिन वो स्पीड आपको नहीं मिलती, जैसे मोबाइल की स्पीड के ऊपर भी डिपेंड करता है। तो देखिए ये भी वीडियो हम ओपन करते हैं और यहाँ पे भी वीडियो ओपन करने के बाद आपको दिखाते हैं कि यहाँ पे भी कितनी देर में ओपन होता है। तो जो स्पीड है इसकी मैं एक्चुअल स्पीड आपको दिखाना चाह रहा हूँ, ये नहीं कि आपको छुपा करके आपको देखना चाहिए।
प्यारे दोस्तों, कैसे हैं? अगर हम ये जानना चाहते हैं कि मेरा आधार कार्ड जीमेल आईडी और मोबाइल से लिंक्ड है या नहीं, या आप अपने आधार कार्ड के नंबर को वेरीफाई करना चाहते हैं तो कैसे करेंगे?
तो देख पा रहे होंगे आप, चुप रहे। तो दोस्तों इसकी स्पीड अब मैं बता दूं कि आप इसी से अंदाज़ा लगा सकते हो कि मेरा मोबाइल में है। यहाँ पर अगर हम ब्राउजर की बात करें तो one two three four five six seven eight nine, nine को खोल के रखा हूँ और देखिए सब में वीडियो चल रही है। कहीं पे भी आपको अगर नहीं, आपको विश्वास नहीं हुआ, देखिए इसमें भी वीडियो चल रही है, यहाँ पे भी वीडियो चल रही है और यहाँ पे भी वीडियो अभी दूसरा स्टार्ट हुआ एट से नाइन पे गया है, तो इसलिए यहाँ पे भी वीडियो चल रही है। तो आप इसी से अंदाजा कर सकते हो कि इसकी स्पीड क्या था। आई होप जो है ना मैं इस एरिया के हिसाब से कंसीडर कह सकता हूँ कि अगर आप वोडा के साथ वी के साथ जाना चाहते हैं तो बिल्कुल जा सकते हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं है। अगर जियो की हम बात करते हैं तो यहाँ पर हमारा जियो बफरिंग करते रहता था और जियो में थोड़ी सी दिक्कत हो रही थी, इसी वजह से मैंने चेंज किया है वी आई के अंदर और मुझे ये चीज़ अच्छी लगी। तो दोस्तों आप कैसे करते हैं, ऐसा नहीं है कि मैं इसकी ज़्यादा तारीफ कर रहा हूँ, आपने देखा भी कि कितने टाइम पे खुला और नहीं खुला, सारी चीज़ें आपने देख ली है। तो आई होप ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। तो चलिए इसी के साथ थैंक्स फॉर वॉचिंग।